आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi students, so in this video we are going to continue our chapter EVANS TRIES AN O LEVEL. इससे पहले हम पार्ट वन कर चुके हैं जिसमें हम काफ़ी चैप्टर कवर कर चुके हैं। अब तक हमने देखा कि जो EVANS है वो एक प्रिजन में रह रहा है जो कि ऑक्सफोर्ड में एच एम प्रिजन है और उसके अंदर वो तीन बार पहले जेल से भाग चुका है और अब वो वापस से जेल में है, पर उसे एक एग्ज़ाम देना है जिसका नाम है O LEVEL एग्ज़ाम, जो कि किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में जब हमें क्वालिफिकेशन चाहिए होती है तो उसके लिए हमें वो एग्ज़ाम देना होता है। तो अभी तक सारी अरेंजमेंट्स चल रही हैं, सेक्रेटरी और गवर्नर में आपस में बात हो गई है कि किस तरीके से जो ये एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करना है। सो नाउ लेट्स सी कि जैक्सन की, स्टीफन की और EVANS की जो भी बातें हुई थी उसके बाद आगे उनकी कन्वर्सेशन किस तरीके से कंटिन्यू होती है। Just this once, then Shirley Temple, if there was one thing that Jackson genuinely loathed about EVANS, it was his long wavy hair and get shaving. अब उसने क्या बोला कि सिर्फ एक बार शर्ली टेम्पल, शर्ली टेम्पल एक मतलब सेलिब्रिटी हम कह सकते हैं जिनके कुछ इस तरीके के वेवी हेयर थे, तो जैक्सन को वो बिल्कुल भी ज़्यादा पसंद नहीं थे क्योंकि EVANS के भी बाल जो थे वो ऐसे ही थे। और वो उसे कहता है कि एंड गेट शेविंग, शेविंग भी तुम्हें करनी है। At 8:45 the same morning, the Reverend Stuart McLeary left his bachelor flat in Bott Street and stepped out briskly towards Carfax. अब सुबह 8:45 का टाइम है, जो रेवरेंड स्टुअर्ट मैकलरी जो कि इन्विजिलेटर बन के आने वाले हैं EVANS के, वो अपना बैचलर फ्लैट से निकलते हैं और ब्रिस्कली, ब्रिस्कली मतलब होता है तेज से चलना, कैरफेक्स की तरफ। कैरफेक्स होता है कि जो स्ट्रीट का जंक्शन होता है ना, उस तरफ वो वहां से चलते हैं। बैचलर फ्लैट एक इस तरीके का कुछ फ्लैट होता है जिसमें एक ही रूम में किचन भी होता है, बेड होता है, लिविंग एरिया भी होता है, सब कुछ सिर्फ एक, जो कि सिर्फ एक जने के रहने का फ्लैट होता है, उसे बैचलर फ्लैट कहते हैं। तो जो, अ, स्टुअर्ट मैकलेरी थे वो इसी तरीके के एक फ्लैट में रहते थे। The weatherman reported temperatures considerably below the normal for early June, and a long black overcoat and a shallow crowned clerical hat provided welcome protection from the steady drizzle which had set in an half an hour earlier and which now spattered the thick lenses of his spectacles. अब यहाँ पे क्या हो रहा है ये बता रहे हैं कि नॉर्मली जो अर्ली जून का टाइम था तो जो वेदर रिपोर्टर्स होते हैं उन्होंने रिपोर्ट दी थी कि जो टेम्परेचर रहेगा वो यूजुअली बिलो रहेगा, कम रहेगा। तो जो हमारे स्टुअर्ट मैकलेरी थे उन्होंने एक ब्लैक कलर का ओवरकोट पहना हुआ है और एक शैलो क्राउन्ड क्लेरिकल हैट पहनी हुई है। वो कुछ इस तरीके की हैट होती है, ज़्यादा गहरी नहीं होती है, ये छोटी सी होती है और ये चारों तरफ से कुछ इस तरीके की होती है। तो उन्होंने ये पहनी हुई है जिससे उनकी किस चीज़ से प्रोटेक्शन हो रही है, ड्रिजल हो रहा है, हल्की हल्की बूंदाबांदी होती है उसे ड्रिजल कहते हैं, वो हो रही है। और आधे घंटे के लिए उन्होंने क्या किया, वो उस तर मतलब उन्हें पार करने में लगा तो उनके जो चश्मा था, जिसके जो लेंसेज थे वो बहुत ही ज़्यादा थिक थे, उनके ऊपर पूरे पे पानी पानी हो गया और उन्हें धुंधला दिख रहा था। In his right hand he was carrying a small brown suitcase. उनके राइट हैंड में उन्होंने एक छोटा सा ब्राउन कलर का सूटकेस पकड़ा हुआ था, which contained all that he would need for this morning duties. और उसमें वो सारा सामान था जो उन्हें जब ये एग्जाम कंडक्ट कर रहे थे ना EVANS के लिए, उसमें जो भी उन्हें चीज़ें चाहिए थी उसके लिए जित सारा सामान उनके उस सूटकेस के अंदर था, including a sealed question paper, envelope, a yellow invigilation form, a special authentication card from the examinations board, a paper knife, a Bible he was to speak to the Women's Guild that afternoon on the Book of Ruth and a current copy of the Church Times. अब उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें थी? सबसे पहली चीज़ तो उसके अंदर थी कि एक सील्ड क्वेश्चन पेपर था एक एनवेलप के अंदर, वो क्वेश्चन पेपर EVANS के लिए था जो कि वो एग्जाम दे रहा था जिस चीज़ का। दूसरी चीज़ थी कि एक येलो इनविजिलेशन फॉर्म था, उस फॉर्म को उन्हें भरना था क्योंकि वो इनविजिलेट कर रहे थे EVANS को। एक स्पेशल ऑथेंटिकेशन कार्ड था, मतलब एक आईडी कार्ड उनके पास था जो कि ये बताता था कि वो जो है वो राइट पर्सन है, स्टुअर्ट मैकलेरी ही है जिन्हें यहाँ पे ड्यूटी के लिए भेजा गया है एग्जामिनेशन बोर्ड की तरफ से। एक पेपर नाइफ था और एक बाइबल थी जो कि मतलब जिसमें से उन्हें पढ़ना था, किसके लिए? विमेंस गिल्ड के लिए। विमेंस गिल्ड, गिल्ड मतलब होता है कि जो ग्रुप होता है वो किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए जब असेंबल होता है, तो यहाँ पे जो कुछ विमेन थी वो किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए असेंबल हुई थी वहाँ पे, और हमारे स्टुअर्ट मैकलेरी को बुक ऑफ रूथ में से वहाँ पे कुछ बोलना था। And a current copy of the Church Times, और उन्होंने पास चर्च टाइम्स की एक करंट कॉपी थी। ये सारा सामान उनके उसमें सूटकेस में मौजूद था। The two hour examination was scheduled to start at 9:15 AM. अब जो ये दो घंटे का एग्जाम था इसका टाइम 9:15 AM का शेड्यूल किया गया था। EVANS was lathering his face vigorously when Stephens brought in two small square tables and set them opposite each other in the narrow space between the bunk on one side and on the other a distempered stone wall. अब उन्होंने क्या किया कि EVANS जो था वो शेव करने के लिए, लैदरिंग मीन्स फॉर्म बनाना, शेविंग से पहले जब फॉर्म बनाते हैं, अ, अपने फेस के ऊपर, वो बहुत जल्दी जल्दी फॉर्म बना रहा था। वाइग्रसली मीन्स होता है बहुत जल्दी जल्दी। तो स्टीफेंस क्या करता है, उसके बंक, उसके अंदर जो सेल होता है उसका, उसके अंदर दो स्क्वायर टेबल्स लेके आता है और उनको ऑपोजिट रख देता है। वो जो छोटा सा स्पेस होता है सेल का, उन दोनों के बीच में बंक, बंक होता है उसका जो बेड हमने ऊपर वाली पिक्चर में आपको दिखाया था, that is called a bunk, this is a bunk. तो इनके बीच में वो यहाँ पे लाके उसे रख देता है। Next Stephens brought in two hard chairs. अब वो दो हार्ड चेयर्स लेके आता है, the slightly less battered of which he placed in front of the table which stood nearer the cell door. अब सेल डोर के पास वो एक टेबल, मतलब कि टेबल के पास जो सेल डोर के पास रखा हुआ है, वहां पर वो एक घिसी हुई, बिल्कुल जो मतलब घिसी हुई चेयर होती है, वो वहां पे लाके उसे रख देता है। Jackson put in brief a final appearance, behave yourself laddie. अब जैक्सन क्या है, एक यू नो फाइनल अपीयरेंस देख लेता है कि सब कुछ ठीक से रखा है या नहीं रखा है, और फिर वो EVANS को बोलता है कि बिहेव योरसेल्फ, अपने मतलब हद में रहना, ढंग से बिहेव करना। EVANS turn and nodded, EVANS मुड़ता है और नॉड करता है, अपना सर हिलाता है। And these, Jackson pointed to the pinups of. EVANS turned and nodded again. अब वो जो जैक्सन है वो बोलता है कि ये जो पिनअप्स लगाए हुए हैं, ये जो तुमने खूंटी पे फोटोज वगैरह लगाई हुई हैं, इन्हें भी हटा देना। EVANS turned and nodded again. EVANS मुड़ता है और वापस से अपना सर हिलाता है। I was going to take them down anyway, a minister isn't it, the chap come in to sit in, I mean. अब वहाँ पे EVANS बोलता है, मतलब अपना सर घुमाता है, हाँ बोलता है और बोलता है कि मैं ये पहले ही हटाने वाला था। जो ये ई एम है, ई एम मीन्स है यहाँ पे देम, उन्हें पहले ही मैं हटाने वाला था। जो इन्विजिलेट करने के आ रहे हैं, क्या वो एक मिनिस्टर है? मतलब वो मिनिस्टर ही है ना। The chap come in to sit in, I mean. Chap यहाँ पे फिर से बोलते हैं कि एक लड़के को बोलते हैं, जैसे लैडी, चैप, जो भी ऐसे वर्ड्स यहाँ पे यूज़ किए हैं वो एक लड़के के लिए यूज़ किए हैं। तो कह रहा है कि एक मिनिस्टर ही आ रहा है ना यहाँ पे बैठने के लिए, मेरा मतलब है। And how did you know that, asked Jackson quietly. तो जैक्सन उससे पूछा तुम्हें ये कैसे पता? Well, I had to sign some forms, didn't I, and I couldn't help. तो वो कहता है कि मुझसे कुछ फॉर्म साइन करवाए गए थे और तुम्हें बताओ क्या नहीं करवाए गए थे, तो मतलब मैंने उसमें पढ़ लिया और उसमें देख लिया। EVANS drew the razor carefully down his left cheek and left a neat swath in the white leather. Can I ask you something, Mr. Jackson? अब EVANS क्या करता है, उसके मुंह पे जो पूरा फॉर्म लगा हुआ है तो अपने वो लेफ्ट चीक से रेजर को नीचे की तरफ लाता है, तो वो जो क्लीन एरिया हो जाता है एकदम से, तो वो वहाँ पे एक बहुत ही नीट स्वाद, वो उसी चीज़ को हम नीट स्वाद बोलते हैं। उस सफ़ेद फॉर्म में से वो एक नीट बिल्कुल प्रॉपर स्वाद हो जाता है। और फिर वो बोलता है कि क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ mister Jackson? Why did they have to bug me in this cell? कि उन्हें मुझे बग क्यों करना था इस सेल के अंदर। बग मी मीन्स होता है कि जब हम you know कोई एक पर्टिकुलर मतलब सीक्रेटली कोई एक मतलब डिवाइस लगा देते हैं जिससे हमारी आवाज़ें रिकॉर्ड होती हैं, तो वो कहता है कि उन्हें मुझे बग क्यों करना, उन्हें मेरी सारी आवाज़ें सुननी क्यों है, ऐसा क्या रीज़न है। He nodded his head vaguely to a point above the door, और उसने मतलब कि डोर के ऊपर एक पॉइंट पे देखते हुए ये बात बोली, क्योंकि वो जो बग था वो वहीं पे लगाया हुआ था, जो डिवाइस था उसकी आवाज़ रिकॉर्ड करने के लिए वो डोर के ऊपर ही लगाया हुआ था। Not a very neat job, conceded Jackson. Jackson बोलता है ओफो, जो काम है वो ढंग से नहीं किया गया। EVANS को पता चल चुका है कि उसे बग किया जा रहा है। They are not, they don't honestly think I am going to try to. तो फिर EVANS बोलता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो अभी भी ये सोच रहे हैं कि मैं वापस से भागने की कोशिश करूंगा। They are taking no chances, EVANS. Nobody in his senses would take any chance with you. तो जैक्सन बोलता है कि वो कोई भी चांस तुम्हारे साथ नहीं लेना चाहते हैं, मतलब कोई भी इंसान तुम्हारे साथ अब किसी भी तरीके का चांस नहीं लेगा जिससे कि तुम वापस से भागने की कोशिश करो। Who is going to listen in?
तो वो पूछता है कि कौन सुनने वाला है इन सब चीज़ों को? I tell you who is going to listen in laddie it's the governor himself see तो वो कहता है जैक्सन कि मैं तुम्हें बताता हूँ लड़के कि कौन सुनने वाला है। ये जो तुम्हारी सारी रिकॉर्डिंग्स होंगी, वो गवर्नर खुद सुनेंगे। He don't trust you a bloody inch and nor do I ना, वो तुम्हें एक परसेंट भी जो है तुम पे विश्वास नहीं करते और ना ही मैं तुम पे विश्वास करता हूँ। I'll be watching you like a hawk, Evans, so keep your nose clean clear. He walked towards the door. तो वो बोलता है कि वो बाज की तरह हॉक होता है, बाज की तरह अपनी नज़रें तुम पर गड़ाए हुए हैं और तुम थोड़ी सी भी कोशिश मत करना कोई भी परेशानी करने की। नोज़ क्लीन मीन्स थोड़ी भी हम जैसे दिक्कत करने की या कोई भी परेशानी करने की कोशिश मत करना। क्लियर? क्या तुम्हें समझ आ गया? He walked towards the door और वो दरवाजे की तरफ़ चलने लगता है। Evans nodded. He had already thought of that and number two hundred and number two handkerchief was lying ready on the bunk, a neatly folded square of off-white linen. अब क्या है EVANS कहता है हाँ हाँ बिल्कुल he had already thought of that उसने उसके बारे में पहले ही सोच लिया था। और दूसरी चीज़, जो हैंकरचीफ था, जो रुमाल था, वो उसके बंक के ऊपर रखा हुआ था, बिल्कुल नीटली फोल्ड होके, जो कि वाइट कलर का था, लिनन एक कपड़ा होता है उसका। Just one more thing Einstein तो जैक्सन बोलता है एक और चीज़ आइंस्टाइन आइंस्टाइन मतलब यहाँ पे वापस से उसे, क्योंकि वो एक एग्जाम देने जा रहा है, नॉलेज उसे बिल्कुल भी नहीं है, तो वो उसे सरकास्टिक वे में यहाँ पे आइंस्टाइन बोलता है। या व्हाट्स that, तो EVANS बोलता है हाँ जी क्या है वो चीज़ बताइए, पूछिए। गुड लक ओल्ड सन, तो कहता है उसको विशेस दे रहा है। In the little lodge just inside the prison's main gates, the Reverend S. McCleary signed his name neatly in the visitors' book and thence walked side by side with the silent prison officer across the exercise yard to D wing, where he was greeted by Jackson. अब क्या है यहाँ पे मैकलरी की एंट्री हो चुकी है, वो प्रिजन में आ चुके हैं। उन्होंने क्या कर दिया है, जो विजिटर्स बुक होती है जिसमें जो भी लोग एंट्री लेते हैं वो साइन करते हैं, वो उस पर साइन कर चुके हैं और वो आराम से धीरे धीरे प्रिजन ऑफिसर के साथ में चल रहे हैं डी विंग की तरफ, और उसे क्रॉस करके जब आगे जहाँ EVANS का विंग होगा वहाँ पे वो आने वाले हैं। तो जैक्सन उन्हें देखते हैं और उन्हें ग्रीट करते हैं। The wing's heavy outer door was unlocked and locked behind them, the heavy inner door the same, and McLeary was handed into Stephen's keeping. अब क्या होता है कि विंग में जैसे जेल के अंदर ना बहुत सारे बड़े-बड़े गेट होते हैं जिनको ये लोग लॉक लगा के रखते हैं, तो जैसे ही वो अंदर आते हैं तो वो जो बड़े दरवाजे हैं उन्हें लॉक कर दिया गया है, उसे अंदर लेके बाहर खड़ा था वो तो उसे वापस से अंदर लिया और उन्हें दोबारा से लॉक कर दिया गया है, और मैकलरी जो है उसको स्टीफेंस के हाथों सौंप दिया गया है। अब स्टीफेंस जो है वो उन्हें जैक्सन उसके पास, EVANS के पास लेके जाएँगे। Get the razor murmured Jackson. अब जैक्सन क्या मर्मर करते हैं स्टीफेंस को कि ना रेजर लेते आना उसके पास से। स्टीफेंस नॉडेड, स्टीफन अपना सर हिलाता है कि ठीक है। Well keep your eyes skinned clear, तो वो कहता है कि जब आँखें हैं वो बिल्कुल उसके ऊपर ही रखनी है। क्लियर? क्या तुम्हें बात समझ में आ गई? Stephens nodded again and McLeary, his feet clanging up the iron stairs, followed his new guide and finally stood before a cell door where Stephens opened the peephole and looked through. अब यहाँ पे क्या होता है कि स्टीफेंस उसकी सारी बातों की हाँ कर देता है कि ठीक है मैं रेजर भी ले आऊँगा, उसके ऊपर आंखें भी रखूंगा, पूरा ध्यान रखूंगा हर एक चीज़ का। तो क्या कहते हैं मैकलरी और स्टीफेंस चले जाते हैं, वो जो लोहे की सीढ़ियाँ उनके ऊपर चढ़ रहे हैं वो followed his new guide. New guide कौन है यहाँ पे? स्टीफेंस है। तो जो मैकलरी है वो स्टीफेंस को फॉलो कर रहे हैं और फाइनली उसके सेल डोर के आगे, EVANS के सेल के आगे जाके खड़े हो जाते हैं। स्टीफन जो है पीप होल, पीप होल जो दरवाजे में एक होल होता है जिसके अंदर से अपन देख सकते हैं, उसमें से देखते हैं अंदर EVANS को। दैट्स हिम सर, तो वो कहते हैं यही है वो sir. EVANS facing the door sat quietly at the farther of the two tables, his whole attention riveted to a textbook of elementary German grammar. अब EVANS जो है वो दरवाजे की तरफ फेस करके बैठा हुआ है बहुत शांति से, उन दोनों टेबल से दूर, और उसकी जो पूरी अटेंशन है वो उसकी एलिमेंट्री जर्मन ग्रामर की जिसका वो एग्जाम देने वाला है उसी में उसकी अटेंशन पूरी की तरह है। Stephens took the key from its ring and the cell lock sprang back with a thudded metallic twang. अब क्या होता है, स्टीफेंस वो की निकालता है उसकी रिंग में से और सेल का लॉक खोलता है और उसमें से एक आवाज़ आती है। जैसे अब जब हम ताला खोलते हैं तो तब एक आवाज़ आती है, तो एक वही थर्ड की आवाज़ उस ताले में से आती है जब वो मेटल की जो चाबी होती है ताले में जाती है। It was nine ten A M when the governor switched on the receiver. अब नौ बज के दस मिनट थे जब गवर्नर ने जो रिसीवर है वो स्विच ऑन किया, मतलब जो बग लगा हुआ था वहां पे उसकी आवाज़ रिकॉर्ड करने के लिए उसे स्विच ऑन किया। He had instructed Jackson to tell Evans of the temporary little precaution that was only fair, as if Evans wouldn't spot it. अब उन्होंने इंस्ट्रक्ट किया जैक्सन को, बोला कि जो EVANS है उसकी मतलब कि थोड़ी सी तुम्हें प्रोटेक्शन जो है एक टेम्परेरी प्रोटेक्शन रखनी पड़ेगी। दैट वाज ओनली फेयर. और ये कब सिर्फ फेयर होता जब EVANS को इसके बारे में नहीं पता होता, बट EVANS को ऑलरेडी पता था कि जो वो बग है वो वहां पे लगा हुआ है और उसकी सारी रिकॉर्डिंग हो रही है। But wasn't it all a bit theatrical? School boyish almost. How on earth was Evans going to try anything on today? If he was so anxious to make another break, why in heaven's name hadn't he tried it from the recreational block? Much easier, but he hadn't. अब यहाँ पे जो गवर्नर है उसका दिमाग चल गया और वो बोलता है कि ये थोड़ा सा मतलब कि थिएट्रिकल ड्रामेटिक टाइप का नहीं हो गया है जैसे स्कूल के बच्चे करते हैं उस तरीके का। मतलब उसने आज का दिन ही क्यों चुना यहाँ से भागने के लिए, ऐसा वो क्यों करेगा? और वो इसके बारे में बहुत ज़्यादा एंग्शियस, एंग्शियस मतलब होता है कि रेस्टलेस हो जाता है, उसे समझ नहीं आता है। अगर उसे वापस से जाना ही था, जेल से मतलब भागना ही था, तो उसने भगवान के नाम पे वो कुछ भी ट्राई कर सकता था, वो रिक्रिएशनल ब्लॉक से भी तो भाग सकता था, वो उसके लिए ज़्यादा ईजी होता, पर उसने ऐसा नहीं किया। And there he was now sitting in a locked cell और अब क्या है, वो एक लॉक्ड सेल के अंदर बैठा हुआ है। All the prison officers on the alert सारे प्रिजन जो ऑफिसर्स हैं वो अलर्ट हैं। Two more locked doors between his cells and the yard and a yard with a wall as high as a haystack. अब कह रहा है कि अगर वो चाहता भागना तो वो कैसे भी भाग सकता था। रिक्रिएशनल ब्लॉक से भागना उसके लिए बहुत आसान था। उसने आज का दिन ही चुना, सारे ऑफिसर्स अलर्ट हो रखे हैं, सारे प्रिजन ऑफिसर्स वहीं पे खड़े हैं, सारे दरवाजे अच्छे से लॉक कर दिए हैं। और उसकी जो वॉल है, मतलब उसके यार्ड की जो वॉल है वो एक मतलब इतनी ऊँची है जितना ऊँचा एक हे स्टैक होता है। हे स्टैक यूजुअली जब मतलब खेत वगैरह की कटाई होती है तो ये एक इतनी ऊँची स्टैक बनाई जाती है, तो इतनी ऊँची वॉल है जिससे वो बिल्कुल भी नहीं भाग सकता है। तो ऐसा उसने क्यों किया? Yes, Evans was as safe as houses. तो EVANS जो है वो इतना ज़्यादा सेफ था यहाँ पे कि वो कहीं भी नहीं भाग सकता था। Anyway, it wouldn't be any trouble at all to have the receiver turned on for the next couple of hours or so. तो बोलता है कि कोई भी दिक्कत नहीं होगी, कोई भी परेशानी नहीं होगी अगर जो रिसीवर है उसको टर्न ऑन कर दिया जाए for next couple of hours, मतलब अगले कुछ घंटों के लिए और so. It wasn't as if there was going to be anything to listen to. ऐसा नहीं है कि वहाँ पे मतलब you know obviously सी बात है कि अगर कोई एग्जाम हो रहा है तो वहाँ कुछ सुनने को तो मिलेगा नहीं, ना ही उसके साथ कोई और है जिसे वो चीटिंग करेगा या बात करेगा तो उस चीज़ को वो सुन सकते हैं उसमें, तो हमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। और यूजुअली ये ड्यूटी किसकी होती है? As if there was going to be anything to listen to, was it? Amongst other things, an invigilator's duty was to ensure that the secret, the strictest silence was observed. और इन सभी चीज़ों के बीच में जो इन्विजिलेटर होता है उसकी ड्यूटी होती है ये इंश्योर करना, ये पक्का करना कि स्ट्रिक्टेस्ट साइलेंट रहे, बिल्कुल जो पिन ड्रॉप साइलेंस होती है वो रहे, वहाँ पे ये चीज़ उसे ऑब्जर्व करनी होती है। But but still the little nagging doubt, पर फिर भी एक थोड़ी सी डाउट जो है वो दिल में उनके रहती है। Might Evans try to take advantage of McLeary? हो सकता है कि जो EVANS है वो मैकलरी की एडवांटेज उठाने की कोशिश करे। Get him to smuggle in a chisel or two or a rope ladder और अब हो सकता है कि जो EVANS है वो मैकलेरी से ही मतलब कि कुछ चिसेल मंगवा ले या फिर एक रोप लेडर मंगवा ले जिसकी हेल्प से वो ये यार्ड की दीवार क्रॉस कर सकता है या फिर इसको एक मतलब औजार की तरह यूज़ कर सकता है, एक हथियार की तरह यूज़ कर सकता है। चिसेल ये होता है, ये लकड़ी का काम करने के यूज़ में आता है, एक इस तरीके का औजार होता है। तो वो दिमाग में उसके गवर्नर के बात आती है। The governor sat up sharply. अब गवर्नर एकदम से उठ के बैठ जाता है। It was all very well getting rid of any potential weapon that Evans could have used, but what about McLeary? मतलब हो सकता है कि ना EVANS किसी भी चीज़ को एक पोटेंशियल वेपन बना सकता है, किसी भी चीज़ को एक हथियार की तरह यूज़ कर सकता है, पर मैकलेरी का क्या है? मैकलेरी का क्या करें? What if quite unwittingly the innocent McLeary had brought in something himself?
हमें क्या पता कि अनविटिंगली अनइंटेंशनली जो मैकलरी है, कहीं वो कोई एक ऐसी चीज़ तो नहीं ले आया है अंदर जो कि हमारा जो EVANS है एक हथियार की तरह यूज़ कर सकता है। और जैक नाइफ परहैप्स, जैक नाइफ भी हो सकता है। जैक नाइफ वो होता है जो एक फोल्डिंग नाइफ होता है, कुछ इस तरीके का होता है जिसे हम अंदर फोल्ड कर सकते हैं। And what if Evans held him hostage with such a weapon? और क्या होगा अगर जो EVANS है वो हमारे जो मैकलरी हैं उनको बंदी बना ले। होस्टेज होता है बंदी बनाना। The governor reached for the phone. It was 9:12 A M. अब गवर्नर जो है वो फ़ोन के पास जाते हैं और अब नौ बज के बारह मिनट हो चुके हैं दिन के। The examinee and the invigilator had already been introduced by Stephenson when Jackson came back and shouted to McLeary through the cell door, Can you come outside a minute, sir? You too, Stephen. अब जो एग्जामिनी है और जो इन्विजिलेटर है वो ऑलरेडी इंट्रोड्यूस उन्हें करवा चुके हैं स्टीफन और जैक्सन। इतने में ही क्या होता है कि जैक्सन जो होता है वो वापस आता है और जोर से चिल्लाता है मैकलरी सेल डोर में से, क्योंकि वो लोग अंदर ऑलरेडी बैठे हुए हैं, EVANS से इंट्रोडक्शन हो चुका है उनका, तो बाहर एकदम से जैक्सन आते हैं और वो मैकलरी चिल्लाते हैं, Can you come outside a minute sir, you too Stephens. तो वो उन्हें बोलते हैं कि क्या आप थोड़ा एक मिनट के लिए बाहर आ सकते हैं, और स्टीफेंस को भी वो बाहर बुलाता है। Jackson quickly explained the governor's worries and McLeary patiently held out his arms at shoulder level whilst Jackson slightly frisked his clothes. Something hard here, sir. अब यहाँ पे क्या करता है जैक्सन वापस से भागा भागा आता है और क्विकली एक्सप्लेन करता है सारी चीज़ें कि जो भी दिमाग में चिंताएँ गवर्नर की आई हैं। तो मैकलरी पेशेंटली अपने हाथ उठाता है शोल्डर के लेवल तक। जब हम चेकिंग करवाते हैं अपनी तो जिस तरीके से हम हाथ उठाते हैं वैसे ही वो हाथ उठाता है और जैक्सन आराम से बहुत ही लाइटली उनके जो कपड़ों की है वो तलाशी लेता है। फिर वो बोलता है कि समथिंग हार्ड हियर सर, कुछ हार्ड चीज़ है वो यहाँ पर है। My reading glasses replied McLeary. McLeary बोलते हैं कि मुझे मेरे चश्मे हैं जो मैं पढ़ने के लिए इस्तेमाल करता हूँ। Looking down at the spectacle case, और वो अपने जो चश्मे रखने का केस होता है उसकी तरफ देखते हुए बोलते हैं। Jackson quickly reassured him and bending down on the landing thumb flicked the catches on the suitcase. He picked up each envelope in turn, carefully passed his palms along their surfaces and seemed satisfied. अब जैक्सन क्या करता है, क्विकली सारी चीज़ें रीअश्योर कर लेता है, मतलब सब चीज़ों को वापस से देख लेता है और नीचे की तरफ झुकता है। किस चीज़ के लिए, उसके जो सूटकेस होते हैं, जो पुराने ज़माने के सूटकेस होते थे, उन्हें खोलने के लिए जो कैचेस होते थे, उन्हें जब हम फोल्ड करते थे, फ्लिक करते थे, तो ही वो सूटकेस खुलते थे, तो वो उन्हें फ्लिक करता है, उनके अंदर से हर एक एनवेलप निकालता है और उनको मतलब देखता है कि उसमें कुछ ना कुछ है या नहीं है, और वो सब चीज़ें वो चेक करने के बाद थोड़ा सेटिस्फाई फील करता है। He riffled curiously through a few pages of Holy Writ. अब वो क्या करता है, जैसे अपन बुक खोल के देखते हैं ना चेक करने के लिए, तो वैसे ही वो बाइबल को खोल के देखता है। होली रिट यहाँ पे बाइबल है।
And vaguely shook the Church Times और जो चर्च टाइम्स का न्यूज़पेपर था उसे हिलाता है, ताकि वो देख सके कि किसी में भी कोई और ऐसी चीज़ तो नहीं है जिसको जो EVANS है वो हथियार बना के यूज़ कर सकता है। ऑल राइट सो फार, सब कुछ ठीक है। But one of the objects in McLeary suitcase was puzzling him sorely. अब एक ऐसी चीज़ थी मैकलरी के सूटकेस में जो उसे बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रही थी। Do you mind telling me why you have brought this sir? तो वो कहता है कि क्या आप मतलब कि बुरा तो नहीं मानेंगे कि मैं आपसे पूछूँ कि आप ये क्यों लाए हैं। और वो चीज़ क्या थी? He held up a smallish semi inflated rubber ring. एक रबर की रिंग थी ऐसे गोल कलर की, सेमी फ्लैटेड। वो पूछता है कि आप ये रबर रिंग क्यों लेके आए हैं? Such as a young child with a waist of about 12 inches might have struggled into. और वो इतनी ज़्यादा छोटी थी कि एक छोटा सा बच्चा जिसकी वेस्ट का साइज 12 इंचेस होगा वो भी उसके अंदर नहीं फिट हो सकता। You thinking of going for a swim sir? तो वो पूछता है कि क्या आपने इन सब चीज़ों के बाद, एग्जाम के बाद कहीं स्विमिंग के लिए जाने का सोचा है क्या? और वो ये बात बहुत हँसते हुए बोलता है, मजाक उड़ाते हुए। McLeary's hitherto amiable demeanor was slightly ruffled by this tasteless little pleasantry and he answered Jackson somewhat sourly. अब यहाँ पे मैकलरी क्या करता है, यहाँ पे बहुत ही तीन हार्ड वर्ड्स जो हैं, मैं उसका मीनिंग आप लिख लीजिए। हिथर्टो मीन्स होता है कि अब तक, एमिएबल और डिमिन्योर, डिमिन्योर का मीन्स होता है कि जो नेचर होता है किसी का, वो नेचर, आचरण जिस तरीके से वो बिहेव करता है वो। तो अब तक क्या है, जो मैकलेरी एक बहुत ही फ्रेंडली आचरण सबके सामने दिखा रहा था वो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है और वो जैक्सन के जोक से बिल्कुल भी खुश नहीं होता है, वो थोड़ा सा गुस्सा हो जाता है। And he answered Jackson somewhat sourly, और वो जो जैक्सन को एक बहुत ही क्रूर तरीके से, बहुत ही रफली उसको रिप्लाई करता है। If you must know, ये ई वाई ई जो है वो यहाँ पे यू के लिए यूज़ किया गया। I suffer from haemorrhoids and when I am sitting down for any length o time. तो वो बोलता है कि मैं जो है वो हेमरॉइड से सफ़र कर रहा हूँ, मतलब मुझे हेमरॉइड्स की बीमारी है। हेमरॉइड्स मतलब पाइल्स की बीमारी है उसको, और अगर मैं ज़्यादा लंबे समय के लिए बैठता हूँ तो, और वो यहाँ पे रुक जाता है। इतने में ही जो जैक्सन होता है वो कहता है सॉरी सॉरी सर, मतलब कि मेरा वो मतलब नहीं था, I didn't mean to this. The embarrassment was still reddening Jackson's cheeks when he found the paper knife at the bottom of the case. अब वो जो एम्बेरसमेंट थी, वो जो ऑकवर्डनेस उसके फेस पे आ गई थी, उसने ऐसा क्वेश्चन उनसे कर लिया था, उसकी वजह से, उसकी वजह से उसके जो गाल थे वो अभी भी लाल हो रखे थे। इतने में ही उसे क्या मिलता है, एक पेपर नाइफ मिलता है उसके सूटकेस के बॉटम में। I think I would better keep this though, if you don't mind that is sir. तो वो कहता है कि मैं चाहता हूँ कि मैं ये पेपर नाइफ जो है वो रख लेता हूँ, अगर आप मतलब बुरा ना माने तो। It was 9:18 a.m. before the governor heard their voices again, and it was clear that the examination was going to be more than a little late in getting underway. अब क्या होता है कि नौ अठारह का टाइम हो गया है और गवर्नर जो है उनकी वॉइसेस वापस से सुन रहे होते हैं और ये उन्हें क्लियर हो गया होता है कि जो एग्जामिनेशन है वो थोड़ा सा लेट शुरू होगा, क्योंकि उनकी आवाज़ें सुन रहे होते हैं, जो चेकिंग वगैरह चल रही होती है उसकी वजह से जो एग्ज़ाम है वो थोड़ा सा डीले हो गया होता है। McLeary you have got a watch McLeary बोलते हैं कि तुम्हारे पास घड़ी है EVANS यस सर वो कहते हैं हाँ जी सर है। McLeary I'll be telling you when to start and again when you have five minutes left alright तो मैकलरी बोलते हैं कि मैं तुम्हें बताऊँगा कि तुम्हें एग्ज़ाम कब शुरू करना है और तुम्हें तब भी बताऊँगा पाँच मिनट पहले जब तुम्हारा एग्ज़ाम खत्म होने वाला होगा। ऑल राइट ए राइट यहाँ पे है ऑल राइट क्या ठीक है? मतलब तुम्हें समझ में आ गया? और फिर एकदम से साइलेंस हो जाती है। McLeary there is plenty more of this writing paper should you need it तो मैकलरी बोलता है कि मेरे पास और भी पेपर्स हैं लिखने के लिए, अगर तुम्हें चाहिए तो तुम ले सकते हो। फिर से वो शांत हो जाता है। मैकलरी अब यहाँ पे EVANS कुछ भी नहीं बोल रहा है, वो सब उसे इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि किस तरीके से आगे काम होगा। Now write the name of the paper zero two one minus one in the top left hand corner अब मैकलरी उसे बता रहा है कि अपने पेपर के कॉर्नर में ये वाला कोड है वो लिख दो टॉप लेफ़्ट कॉर्नर के अंदर। फिर उसे बताता है McLeary in the top right hand corner write your index number three one three और पेपर के राइट साइड में यहाँ पे अपना इंडेक्स नंबर लिख दो that is three one three and in the box just below that write your centre number two seven one A right और उसके नीचे एक बॉक्स बना होगा, उस पेपर के नीचे एक बॉक्स बना होगा, उसके अंदर अपना इंडेक्स नंबर लिख दो, जिसका नाम है टू सेवन वन सेंटर के अंदर। तो ये सारे इंस्ट्रक्शंस जो है मैकलरी उसे दे रहा है, जो भी एग्ज़ाम के रूल्स होते हैं, वो सब उसे बता दिए गए हैं। साइलेंस 920 एम अब 920 एम हो गए हैं और एकदम शांति हो जाती है। McLeary I am now going to McLeary बोलता है कि अब मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ। इतने में वो चुप हो जाता है और EVANS बोलता है this is not gonna to stay there is there तो अब ये जो वर्ड्स हैं, वो मतलब पहले की इंग्लिश में यूज़ होते थे बट अभी हम यूज़ नहीं कर सकते। ई एस इज़ होता है this is not going to stay E R E means here is it मतलब इज़ दिस यहाँ पे ऐसा होने वाला है क्या? McLeary I don't know about that I तो कहते हैं, मुझे ऐसा नहीं पता है। Stephens Mister Jackson give me strict instructions too अब यहाँ पे जो EVANS है, वो स्टीफन के लिए ये सब बातें बोल रहा था कि वो यहाँ पे थोड़ी ना रुकने वाला है। तो मैकलरी बोलता है, मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता। तो स्टीफन्स बोलता है कि मिस्टर जैक्सन ने मुझे स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दिया है कि मुझे यहीं पे रहना है। यहाँ पे सभी जो है वो अपने पूरे सेंटेंसेस नहीं बोल रहे हैं, सिर्फ़ आधा आधा बोलते हैं और कोई ना कोई उनका जो डायलॉग है वो काट रहा है। Evans how am I suppose to concentrate on my exam with someone breathing down my neck अब EVANS बोलता है कि मैं अपने एग्ज़ाम पे कैसे कंसंट्रेट करूँगा अगर कोई एक इंसान मेरी बिल्कुल गर्दन के नीचे सांस लेगा तो ज़ोर ज़ोर से। Christ sorry sir I didn't mean और फिर वो एकदम से मतलब ये बात बोल के बोलता है कि सॉरी मेरा वो मतलब नहीं था। The governor reached for the phone Jackson ah good get Stephens out of that cell will you I think we are perhaps overdoing things तो जो गवर्नर है, उसको फ़ोन करता है। जैक्सन वो बोलता है कि आ गुड वो बोलता है कि हाँ अच्छा है। Get Stephens out of that cell will you Jackson को बोलता है कि स्टीफन को सेल से बाहर लेके आ जाओ, क्योंकि वो सारी बातें उनकी सुन रहा होता है। I think we are perhaps overdoing things मुझे ऐसा लगता है कि हम जो चीज़ें हैं, जो स्ट्रिक्टनेस है, वो बहुत ज़्यादा ही कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। वो आराम से बैठ के एग्ज़ाम देगा, जितनी भी सिक्योरिटीज़ हैं वो बिल्कुल प्रॉपरली करी हुई हैं। एज you wish sir तो जैक्सन बोलता है कि ठीक है, आप जैसा चाहें। The governor heard the exchanges in the cell heard the door clang once more and heard McLeary announce that the examination had begun at last अब गवर्नर जो सारी बातें सुन रहे होते हैं सेल में से तो वो आराम से दरवाजे की आवाज़ सुनते हैं एक और बार। मैकलरी को अनाउंस करते हुए सुनते हैं कि जो एग्ज़ाम है वो अब स्टार्ट होने वाला है। It was 9:25 AM and there was a great calm 9:25 का टाइम हो गया था और बिल्कुल चारों तरफ़ शांति थी। At 9:40 a.m., the examinations board rang through and the assistant secretary with special responsibility for modern languages asked to speak to the governor. अब यहाँ पे क्या होता है कि 9:40 का टाइम हो गया था, एग्जामिनेशन बोर्ड का क्या है, फ़ोन आता है और जो असिस्टेंट सेक्रेटरी होता है वो कुछ मतलब कि स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो होती हैं मॉडर्न लैंग्वेजेस के लिए वो गवर्नर से पूछता है। The examination had already started no doubt जो एग्ज़ाम था वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका था। आ a quarter of an hour ago yes well तो वो उसे बताता है कि हाँ मतलब कि सारी चीज़ें हो गई हैं और पौने घंटे के पहले मतलब करीब जो एग्ज़ाम है वो शुरू हो चुका है। Yes well there was a correction slip which some fool had forgotten to place in the examination package अब वो सेक्रेटरी उन्हें बताता है कि एक एग्जामिनेशन करेक्शन स्लिप थी जो कोई बेवकूफ़ आदमी है वो एग्जामिनेशन पैकेज के अंदर डालना भूल गया है। Very brief could the governor please तो बोलता है कि बहुत ही छोटी सी है तो वो लिख सकता है उसमें कि कुड द गवर्नर प्लीज़ मतलब क्या जो गवर्नर है, उनसे रिक्वेस्ट करना है ना, कि वो क्या ऐसा कर सकते हैं। Yes of course I put you straight through Mister Jackson in D wing hold the line a minute अब वो क्या कहता है कि हाँ ठीक है, पक्का पक्का मैं ऐसा कर सकता हूँ, और वो उनकी जो लाइन है वो मिस्टर जैक्सन से कनेक्ट करवा देता है, जो कि डी विंग में बाहर खड़े होते हैं, और उन्हें बोलता है कि आप एक मिनट रुकिए। Was this the sort of thing the governor had feared क्या ये कोई ऐसी चीज़ थी जिससे जो गवर्नर है उन्हें डरना चाहिए था? Was the phone call a fake क्या जो वो फ़ोन कॉल था वो फेक था? सम सिग्नल कोई ऐसा इशारा था? सम सीक्रेट मैसेज या कोई सीक्रेट मैसेज था? But he could check on that immediately पर क्या कर सकते थे? वो उस चीज़ को चेक कर सकते थे। He dialled the number of the examinations board but heard only the staccato bleeps of a line engaged अब क्या किया उन्होंने? डायल किया नंबर एग्जामिनेशन बोर्ड का। वो सोच रहे थे कि ये जो कॉल आया ये फेक भी हो सकता है। तो उस चीज़ को चेक करने के लिए उन्होंने वापस एग्जामिनेशन बोर्ड का नंबर डायल किया। पर उसमें बार बार एक ही जो एंगेज लाइन होती है ना, जब एक वॉइस आती है, वो वहाँ पे बार बार आ रही थी। But then the line was engaged wasn't it पर जो लाइन थी वो एंगेज थी क्योंकि उन्होंने उसको कॉल किया हुआ था। Yes not very intelligent that two minutes later he heard some whispered communication in the cell अब दो मिनट के बाद क्या होता है कि कुछ फुसफुसाने की बातें चल रही होती हैं सेल के अंदर, वो उसे सुनाई देती हैं। And then McLeary's broad Scots voice will you please stop writing a wee while Mister Evans and listen carefully Candidates offering German 0211 should not following should note the following correction. On page 3, line 15th, the fourth word should read Goldenen, not Goldine, and the whole phrase will therefore read Zum Goldenen Löwen, not Zum Goldene Löwen. I'll repeat that. और फिर जो मतलब मैकलरी होता है वो अपने स्कॉटिश एक्सेंट में कुछ बोलता है। Will you please stop writing a wee while Mister Evans and listen carefully अब ये जो डायलॉग वो बोल रहा है वो थोड़े स्कॉटिश एक्सेंट में बोलता है। क्या आप प्लीज़ थोड़ी देर के लिए रुकेंगे मिस्टर EVANS आप मेरी बात थोड़ी ध्यान से सुनिए। We means होता है little candidates offering German zero two one one should note the following corrections जो भी कैंडिडेट्स जर्मन का ये एग्ज़ाम दे रहे हैं, जिनका कोड ये है, उनके लिए एक थोड़ा सा करेक्शन है। On page three page three के अंदर line fifteen line number fifteen the fourth word should read goldenine not goldine अब जो page line fifteen page number three के अंदर जो फोर्थ वर्ड है, वो गोल्डनिन होना चाहिए, ना कि गोल्डीन और जो पूरा फ्रेज है, वो इस तरीके से होगा zum goldenen Löwen not zum goldene Löwen I repeat that अब वो ये वर्ड जो करेक्शन है, वो उसे बता देता है और कहता है कि मैं इसे वापस से रिपीट करता हूँ। The governor listened and smiled अब गवर्नर वो बात सुनता है और हंसने लगता है, क्योंकि वो शक कर रहा था कहीं ये जो कॉल है वो फेक तो नहीं है, या फिर कोई सीक्रेट मैसेज तो नहीं है इसके अंदर। He had taken German in the sixth form himself उसने जो जर्मन थी वो सिक्स्थ फॉर्म में मतलब पहले उसने अपनी क्लास में की हुई थी। And he remembered all about the agreements of adjectives और एडजेक्टिव्स के जो भी रूल्स वगैरह थे वो उसे सबके बारे में जानता था। And so did McLeary by the sound of things for the minister's pronunciation was most impressive और यहाँ पे जो गवर्नर है, उसे भी जो मैकलरी का एक्सेंट था, उसे समझ में आ गया था कि इनको बहुत ही अच्छे तरीके से जो प्रोनाउंसिएशन उन्होंने किया था, वो इम्प्रेसिव लगा था कि उन्हें भी बहुत अच्छे से जर्मन आती है। बट what about Evans पर EVANS का क्या था? He probably didn't know what an adjective was पर उन्हें मतलब EVANS को तो बिल्कुल भी शायद नहीं पता था कि एडजेक्टिव होते भी क्या हैं। The phone rang again the magistrate's court they needed a prison van and a couple of prison officers अब वापस से फ़ोन बजता है और ये कोर्ट से मजिस्ट्रेट का कॉल होता है। उन्हें प्रिजन वैन चाहिए होती है और कुछ प्रिजन ऑफिसर्स चाहिए होते हैं।
Remand case, and within two minutes the governor was wondering whether that could be a hoax. अब क्या होता है कि ये एक रिमांड का केस होता है, जो मतलब कि क्रिमिनल्स होते हैं उनको रिमांड पे लिया जाता है ताकि उनसे सच वगैरह उगलवा सकें। तो उस चीज़ के लिए ये कॉल होता है। तो दो मिनट के अंदर जो गवर्नर है वो वापस से सोचने लग जाता है कि कहीं ये कोई जाल तो नहीं बिछा रहे हैं, कहीं ये फेक कॉल तो नहीं है। He told himself not to be so silly. अब वो खुद को ये समझाता है कि इतना मुझे बेवकूफ़ होने की ज़रूरत नहीं है। His imagination was beginning to run riot. अब उसकी जो कल्पनाएं थी वो अपने ही अपने आप में मतलब कि रायोट्स होते हैं, जो दंगे फसाद होते हैं ना, वो करने लगी थी। मतलब वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया था क्योंकि अलग अलग तरीके के जो ख्याल थे वो उसके दिमाग में आ रहे थे। Evans For the first quarter of an hour, Stephens had dutifully peered through the peephole at intervals of one minute or so, and after that every two minutes. अब पहले जो क्वार्टर ऑफ एन आवर था उसके अंदर जो स्टीफन था उसने बिल्कुल हर मिनट के अंदर उस पीप होल में से झांक के देख रहा था वो, और जो सिक्योरिटी थी वो पूरी तरीके से स्ट्रिक्ट थी। At 10:45 a.m. everything was still all right as he looked through the peephole once more. अब 10:45 पे क्या हुआ, उसने वापस से जब उसके अंदर देखा तो सब कुछ बिल्कुल ठीक था। It took four or five seconds, no more. What was the point? It was always more or less the same. अब वो मतलब इस काम में उसे चार से पाँच सेकंड लगते थे, इससे ज़्यादा नहीं लगते थे, और हमेशा जो चीज़ देखता था वो सेम ही देखता था, तो कोई पॉइंट नहीं था। Evans, his pen between his lips, sat staring straight in the front of him towards the door, seeking, it seemed, some sorely needed inspiration from somewhere. और हर बार जब भी वो देख रहा था तो सेम ही चीज़ उसे दिखती थी कि जो EVANS है वो जो पेन है अपने लिप्स के बीच में दबा के बैठा हुआ है और सामने डोर की तरफ देख रहा है, जैसे वहां से उसे कोई इंस्पिरेशन देखने को मिलेगी और कोई ना कोई इंस्पिरेशन उसे मिल जाएगी और वो वो एग्जाम में लिख देगा। अब इसके आगे का जो चैप्टर है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है ये, काफ़ी लंबा चैप्टर हमने खींच लिया है। सो, अभी तक हमने देखा कि सारी सेटलमेंट्स हो गई थी, दो तीन कॉल्स आते हैं गवर्नर और मजिस्ट्रेट वगैरह के, और मतलब गवर्नर बहुत परेशान हो रहा है कि कहीं ये फेक कॉल्स तो नहीं है। EVANS भी एग्जाम देने बैठ चुका है। सारी जो एक्सट्रीम डिटेल्स हैं वो इस चैप्टर में हमें दी गई थी, जो इस वीडियो में हम देख चुके हैं। So let's continue this chapter in next video. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।